अब से पहले स्कूल जाने इतना अच्छा लगता नहीं था या यूंग एलो की पसंद होने का कोई कारणी नहीं था अब तो बिना किसी जिजक के सुपा उठ जाया करता था मैं हैसा सीने से पहले मेरे साथ कभी हुआ नहीं था क्लास में पहुँशती सेकंड रो की सेकंड सीट पर वो बैठी मिलती थी वजा थी वो जो स्कूल आने में मुझे इतनी खुशी मिलती थी वो नोटस एक्चेंज करते करते मेरा दिल भी पन्नों के साथ फिसल गया पहले प्यार में क्या सकती दिखा था यार सब की तरह मैं भी पिखल गया अब मन्जूर नहीं था कि टीचर मुझे उसके सामने ड़टे तो जुबा पे लगाम लगाया मैंने और कम करती थोड़ी बाते होमवक असाइन्मेंट्स टाइम से कम्लीट कर लेता था जिससे वो मांगे तो हाँ ही कहूं हाजकल थोड़ा पढ़ने नहीं लगा था मैं कि खल को कोई क्वेशन उठे तो उसका जवाब सबसे पहले मैं दे सकूं उसे देखकर बेवजा मैं हमेशा मुस्कुराते रहता था पागलों की तरह कॉरिडोर में भी हस्ते गाते रहता था अपनी सेकेंड सीट से उठके जब मेरी लास सीट तक का सफर करती थी न वो उसे डावट सी पूछने होंगे मैं भी बढ़े इतमिनान से उसे पहले घलत फिर सही पढ़ाता था कुछ बदल सा गया था मैं या बदल दिया गया था जिन्दगी को जिन्दगी कहने का हेक कारण भी मिल गया था क्लास में लगबग सारी बच्चे पानी लाते थे पर मैं उसी से माँगता हैसे ही चलता रहे गा या बात आगे भी बढ़ेगी अपनी फिलाल तो अभी नहीं जानता बात भी उतनी होई जाती थी जितनी होनी चाहिए थी संड़े के दिन सबको आराम रहता था पर मुझे बेचानी थी जिस दिन वो आय उस दिन सामा मुकम्मल लगता था और ना आय तो मेरा वहाँ होना बेवजा इंटरनेट पे बिक अप लाइन्स भी पढ़ी है मैंने पर उसके सामने कभी यूज क्यों नहीं कर पाया नहीं पता मेरे सारे दोस्सिंगल थे पर टिप्स ऐसी देते थे जैसे कितनों को डेट कर चुके हो मेरे पास भी और कोई आप्शन नहीं था तो इस मामले में जो कह रहे हैं वो वो करो उनलों कोने आइडिया दिया कि लड़की को इंप्रेस करने के लिए उसकी बेस्ट फ्रेंड का दिल जीतना सबसे इंपोर्टेट है क्योंकि सारी परमीशन वहीं से ग्रांट होती है तो अगला फोर सीवीली मेरा वही टार्गेट है तो अब उसकी बेस्ट फ्रेंड नताशा के पीछे मैं भागा वो दोनों साथ में बैठते थे तो बातचीत बढ़ाना भी असान था नताशा केमिस्ट्री में काफी अच्छी थी तो नोट्स मांग करी मैंने उससे भी बात की शुरुआत की ये सब तो सिर्फ एक बहाना था केमिस्ट्री तो मुझे बस मेरी वाली के साथ बिठानी थी काफी दिनों तक फिर योई चला फ्लर्टिंग तक मैं पहुँच गया पर उसकी आखों में मेरे लिए वो बात नहीं थी थोड़ा और वेट करना चाहिए करूं क्या रिष्टा तो नताशा से भी मेरा फ्रेंडली हो गया था बस फ्रेंडली ही था हाया ना का जवाब तो दोनों डिसकशन करके ही देंगे तो उसका भी ध्यान रखना ज़रूरी था ना इमाजिन तो उसको मेरे साथ मैं कपका कर चुका था एक वक्त तो ऐसा था कि लग भी नहीं रहा था कि यहां तक भी बहुच चुँगा पहली बार किसी लड़की ने आगे से फ्रेंड्शिप बैंड बादना था मुझे हब तो बस वेलेंटाइन्स जे के दिन रोज का इंतजार था पर तब तब तो बड़ी देर हो जाएगी मुझे ही थोड़ी जल्दी करनी होगी क्या पता वो भी सोच रही हो कि मैं पहल करूँ दिल में भी फीलिंग पॉजिटिव ही थी जब कुछ समझ नहीं आता तो मैं दोस्तों से ही साला लेता हूँ कोई ना कोई तर्कीव निकल ली आती है और मैं भी टैंशन फ्री होता हूँ तो वहां से एक सुचाब आया कि अपनी स्कूल पिक्निक होने वाली है मौका भी है दस्तूर भी है वहीं करती हो इसहार कैश्वल्स भी अलावडन तो जर्ण हीरो बनके चाहिए हो कोई बहाना नहीं चाहिए बावी बना कर ही लई हो मैंने भी सोचा बात तो सही है हैसा मौका फिर कहा मिलेगा कुछ बड़िया कपड़ी भी खरीद लेता हूँ फर्स्ट इंप्रेशन ही लास्ट इंप्रेशन रहेगा आईने के सामने मैंने रिहर्ट्स करना शुरू किया वो हाँ बोलेगी तो मैं सोच भी नहीं पा रहा थे कि कैसे रियाक्ट करूँगा पहला पहला प्यार है मिल तो जायेगा ना मेरा प्रपूजल उसे पसंद तो आयेगा ना अब पिक्निक वाला दिन आया हम चल थी ए स्कूल बस में वो खिड़की के बाहर नजारे देख रही थी और मैं सिर्फ देख रहा था उसे मेरा प्यार मेरे सामने बैठा और मैं सिर्फ उसे महसूस कर रहा हूँ मेरे चहरे पे बस एक मुस्कान चिपकी होई थी कोई बता भी नहीं सकता था अंदर से मैं कितना डर रहा हूँ डेस्टिनेशन पे पहुँचे हूँ पर आज मेरी मंजिल कुछ और थी थोड़ी दर बाद उसी ने आकर मुझसे कहा तो मैं एक बात बतानी थी मैंने का सेम पिंच मुझे भी तुम्हे कुछ बताना है उसने बोला पहले मैं बोल दूँ सब लोग मेरा वेट कर रहे है मुझे जाना है मुझे कोई जल्दी नहीं थी और उसकी बात सुनने के लिए तो मैं सालों तक इंतिसार कर सकता था उसने बोलना शुरू किया पर इसके लावा वो कुछ और बोलती न मैं दिन पर सुन सकता था उसने बोला मुझे नहीं पता उसकी हिम्मत क्यूं नहीं है तुम्हें बताने के लिए नताशा लाइक्स यू फ्रॉम दी फर्स जे जिस दिन तुम आये थे उससे केमिस्ट्री के नोट्स मागने के लिए उसने आड़ ओन करते हुए का कि मेरा काम तो बस तुम्हें बताने तक का था अब जो भी तुम्हारा जवाब हो इतमे नाज से प्लीज उसे बता देना मैं शौक में था चुप खड़ा इसका क्या जवाब दो हूँ सवाल तो आउट ओ सिलिबस था जिसे इंप्रेस करनी के लिए जिसका सहारा लिया उस सहारे से ही काम खराब हो गया फिर सोचा मैंने काम तो खराब होना ही था जब ही फाल्तु आइडिया ये बेवगूफ दोस्तों का था मैं हसूं की रोह मुझे समझ ही नहीं आया जिसका एक्जाम देना ही नहीं था उसी में टॉप करी आया आखों के सामने से दीरे दीरे वो ख्वाप की परत हट गई उससे पाने के लिए उसकी फ्रेंड का सहारा लिया और अंत में उसी की दोस्त भट गई अटेंडेंस और लड़ियों के अलावा ध्यान अपना और किसी चीज़ पे नहीं होता और वाश्रूम जाने से अपना मतलब सिर्फ वाश्रूम जाना नहीं होता पूरी बिल्डिंग का चक्कर लगाने के बाद खैंटी में कुछ खाने के बाद फिर क्लास में आने के बाद हमें फिर भी पढ़ना नहीं होता I love you बोलने वाली नहीं लगवादी प्रॉक्सी बोलने वाला दोस्तों न चाहिए